पॉकेट डाइनामेट इशन किसन ने IPL में कल RCV के खिलाफ खेलेगे मैच में एक बार फिर अपनी बल्ले की मदद से मैदान पर कहर बर पाया इशान किशन ने महच 34 गेंदों पर 202.94 की स्ट्राइक रेट के साथ साथ चोके और पांच शक्कों की मदद से उनहतर रंजड दिये ये तोफानी बल्लेबाज काफी समय से टीम इंडिया से बाहर चल रहा है ऐसे में T20 वर्ल्ल कप में इनकी जगह को लेकर भी शवाल खड़ किये जा रहे थे RCV के खिलेगे ताबा तोड तुफानी अर्चत के पारी नेक वार फिर बिस पोर्टक बिकेट कीपर बल्लेबाज की टीम इंडिया में वापसी की उमीद जगह दी है उनके फैंस ऐसा कयास लगा रहे हैं कि टीम इंडिया में एसन केशन की वापसी होगी और इसी साल अमीर का में खेले जाने वाले T20 वर्ल कप में एशान का बल्ला फिर से धोम मचाएगा इसन के सन्ट टीम इंडिया के लिए पिछले साल नौवंबर दिसंबर में उस्टेलिया के खलाफ T20 सिरीज के बाद से नहीं खेले हैं दरसल इसन को BCCI ने केंदरिये अनुबंध से हटा दिया था साथ ही BCCI की चेतावनी के बाब जूद वो रंजी ट्रॉफी नहीं खेले थे ऐसे में भारतिये टीम में उनका भविश सवाल के घेडों में था गौरतलब है के इसन मानसिक ठाकान का हवाले देकर दक्षन अफरेका सिरीज बीच में ही छोड़ कर वापस लोट गए थे रंजी ट्रॉफी खेलने की सलादी थी लेकिन इशन ने इसकी अंदेखी की और कप्तान हारदिक पांडिया के साथ IPL की तैयारी करने का फैसला किया आपकी इसन किसन के बारे में क्या राय है हमें कॉमेंड करके जरूर बताएं